C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक, कक्षा आठ।
ऑडियो बुक विज्ञान, कक्षा आठ, अध्याय तेरह, ध्वनि। पृष्ठ एक सौ सत्तावन से पृष्ठ एक सौ इकहत्तर तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय तेरह, ध्वनि, पृष्ठ एक सौ सत्तावन। अपने विद्यालय में आपको कैसे ज्ञात होता है कि कालांश यानी पीरियड समाप्त हो गया है? दरवाजे की घंटी की ध्वनि अथवा खटखटाने, दस्तक की आवाज़ सुनकर आपको तुरंत पता चल जाता है कि आपके दरवाजे पर कोई आया है। प्रायः पदचाप सुनकर ही आप जान लेते हैं कि कोई आपकी ओर आ रहा है। आपने लुका छिपी का खेल खेला होगा। इस खेल में एक खिलाड़ी की आँखों पर पट्टी बाँध दी जाती है और उसे अन्य खिलाड़ियों को पकड़ना होता है। आँखों पर पट्टी बंधे होने पर भी उस खिलाड़ी को कैसे पता चल जाता है कि उसके सबसे समीप कोई खिलाड़ी है? ध्वनि का हमारे जीवन में एक महत्वपूर्ण स्थान है। एक दूसरे से संपर्क करने में ये हमारी सहायता करती है। अपने चारों ओर हमें विभिन्न प्रकार की ध्वनियाँ सुनाई पड़ती हैं। अपने आसपास सुनाई देने वाली ध्वनियों की एक सूची बनाइए। अपने विद्यालय के संगीत कक्ष में आप बांसुरी, तबला, हारमोनियम आदि वाद्य यंत्रों की ध्वनियाँ सुनते हैं। चित्र तेरह दशमलव एक। ध्वनि कैसे उत्पन्न होती है? ये एक स्थान से दूसरे स्थान तक किस प्रकार पहुँचती है? ध्वनि को हम कैसे सुन पाते हैं? कुछ ध्वनियाँ दूसरों की अपेक्षा प्रबल क्यों होती हैं? इस अध्याय में हम ऐसे ही कुछ प्रश्नों पर विचार विमर्श करेंगे। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र तेरह दशमलव एक दर्शाया गया है। इस चित्र में कुछ वाद्य यंत्र दिखाए गए हैं। हारमोनियम, तबला, सितार, बांसुरी। पृष्ठ एक सौ अट्ठावन, तेरह दशमलव एक। ध्वनि कंपित वस्तुओं द्वारा उत्पन्न होती है। विद्यालय की घंटी को जब बज न रही हो, छूकर देखिए, आप कैसा अनुभव करते हैं।
जब वो ध्वनि उत्पन्न कर रही हो तो इसे पुनः छूकर देखिए। क्या आप इसे कंपित होता हुआ अनुभव कर सकते हैं? क्रियाकलाप तेरह दशमलव एक। धातु की एक प्लेट अथवा एक कड़ाही लीजिए। इसे किसी सुविधाजनक स्थान पर इस प्रकार लटकाइए कि यह किसी दीवार को न छुए। अब इस पर किसी छड़ी से चोट मारिए। चित्र तेरह दशमलव दो। क्या आपको कोई ध्वनि सुनाई पड़ती है? प्लेट अथवा कड़ाही को धीमे से अपनी अंगुली से छूकर देखिए। क्या आप कंपनों का अनुभव करते हैं? चित्र तेरह दशमलव दो। इस चित्र में एक उथली कड़ाही पर चोट मारते हुए एक बच्चे का दृश्य दिखाया गया है। प्लेट पर फिर से छड़ी से चोट मारिए तथा चोट मारने के तुरंत बाद इसे अपने हाथों से कसकर पकड़ लीजिए। क्या आप अब भी ध्वनि सुन पाते हैं? जब प्लेट ध्वनि उत्पन्न करना बंद कर दे, तब इसे फिर से छूकर देखिए। क्या अब आप कंपनों का अनुभव कर पाते हैं? क्रियाकलाप तेरह दशमलव दो। रबड़ का एक छल्ला लीजिए। इसे चित्र तेरह दशमलव तीन में दिखाए अनुसार एक पेंसिल बॉक्स पर चढ़ाइए। बॉक्स तथा तानित रबड़ के बीच में दो पेंसिलें लगाइए। अब रबड़ के छल्ले को लगभग बीच में से खींचकर छोड़ दीजिए। क्या आपको कोई ध्वनि सुनाई देती है? क्या रबड़ का छल्ला Kampan करता है? चित्र तेरह दशमलव तीन। इस चित्र के माध्यम से रबड़ के छल्ले को कर्षित यानी प्लक करते हुए दिखाया गया है। कक्षा सात में आप अध्ययन कर चुके हैं कि किसी वस्तु की अपनी माध्य स्थिति के इधर-उधर या आगे पीछे होने वाली गति को Kampan कहते हैं। जब कसकर तानित एक रबड़ के छल्ले को कर्षित यानी प्लक करते हैं या बीच से खींचकर छोड़ते हैं तो यह Kampan करता है और ध्वनि उत्पन्न करता है। जब यह Kampan करना बंद कर देता है तो ध्वनि बंद हो जाती है। क्रियाकलाप तेरह दशमलव तीन। धातु की एक थाली लीजिए, इसमें कुछ जल डालिए, एक चम्मच से इसके किनारे पर आघात कीजिए। चित्र तेरह दशमलव चार।
क्या आप ध्वनि सुन पाते हैं? थाली पर पुनः आघात कीजिए और तब इसे छूकर देखिए। क्या आप थाली का कंपित होना अनुभव करते हैं? थाली पर पुनः आघात कीजिए। जल की सतह को देखिए। क्या आप वहाँ पर कोई तरंगें देख पाते हैं? अब थाली को पकड़िए। आप जल की सतह पर क्या परिवर्तन देखते हैं? क्या आप इस परिवर्तन की व्याख्या कर सकते हैं? क्या इससे वस्तु के कंपनों को ध्वनि के साथ जोड़ने का कोई संकेत मिलता है? पृष्ठ एक सौ उनसठ। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर चित्र 13.4 दिखाया गया है। इस चित्र के माध्यम से यह दर्शाया गया है कि कंपित थाली जल में तरंगें उत्पन्न करती है। इस प्रकार हमने देखा कि कंपायमान वस्तुएँ ध्वनि उत्पन्न करती हैं। कुछ स्थितियों में ये Kampan हमें आसानी से दिखाई दे जाते हैं, लेकिन अधिकांश स्थितियों में उनका Aayam यानी एम्पलीट्यूड इतना कम होता है कि हम उन्हें देख नहीं पाते। तथापि हम इन कंपनों का अनुभव कर सकते हैं। क्रियाकलाप तेरह दशमलव चार। नारियल का एक खोखला खोल लीजिए और उससे एक वाद्य यंत्र, एक तारा बनाइए। इसे आप किसी मिट्टी के बर्तन से भी बना सकते हैं। चित्र तेरह दशमलव पाँच। इस वाद्य यंत्र को बजाइए और इसके कंपायमान भाग को पहचानिए। चित्र तेरह दशमलव पाँच। एक तारा। सुपरिचित वाद्य यंत्रों की एक सूची बनाइए और उनके कंपायमान भागों को पहचानिए। कुछ उदाहरण सारणी तेरह दशमलव एक में दिए गए हैं। शेष सारणी को पूरा कीजिए। सारणी तेरह दशमलव एक, वाद्य यंत्र तथा उनके कंपायमान भाग। इस सारणी में तीन मुख्य शीर्षक दिए गए हैं। क्रम संख्या, वाद्य यंत्र, ध्वनि उत्पन्न करने वाला कंपमान भाग। क्रम संख्या एक, वाद्य यंत्र, वीणा। ध्वनि उत्पन्न करने वाला कंपमान भाग, तानित डोरी या तार। क्रम संख्या दो, वाद्य यंत्र, तबला। ध्वनि उत्पन्न करने वाला कंपमान भाग, तानित झिल्ली।
इसके बाद क्रम संख्या तीन, चार, पाँच, छह व सात लिखे गए हैं और उनके सामने बक्से खाली छोड़े गए हैं। संभवतः आपने मंजीरा, झांझ, घटम तथा नूट यानी मिट्टी के बर्तन तथा करताल देखे होंगे। ये वाद्य यंत्र सामान्यतः हमारे देश के अनेक भागों में बजाए जाते हैं। इन वाद्य यंत्रों को केवल पीटा या आघात किया जाता है। चित्र तेरह दशमलव छह। क्या आप इस प्रकार के कुछ अन्य वाद्य यंत्रों के नाम बता सकते हैं? आप भी एक वाद्य यंत्र बना सकते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र तेरह दशमलव छह दिखाया गया है। इस चित्र में कुछ अन्य वाद्य यंत्र दिखाए गए हैं। घटम, मंजीरा, पृष्ठ 160 क्रियाकलाप तेरह दशमलव पाँच। धातु के छह से आठ कटोरे या गिलास लीजिए। इन्हें एक सिरे से दूसरे सिरे तक क्रमशः जल के बढ़ते स्तर तक भरिए। अब एक पेंसिल लेकर कटोरों पर धीमे से एक के बाद एक पर आघात कीजिए। आप एक सुखद ध्वनि सुनेंगे। ये आपका जल तरंग है। चित्र तेरह दशमलव सात। इस चित्र में जल तरंग दिखाया गया है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। जब हम किसी वाद्य यंत्र जैसे सितार के तार को कर्षित करते हैं तो हमें केवल तार की ही ध्वनि सुनाई नहीं देती है। वास्तव में संपूर्ण यंत्र Kampan करता है और इस पूरे यंत्र के Kampan से उत्पन्न ध्वनि को हम सुनते हैं। इसी प्रकार जब हम किसी मृदंगम की झिल्ली पर आघात करते हैं तो हम केवल झिल्ली की आवाज़ ही नहीं सुनते, बल्कि संपूर्ण यंत्र की आवाज़ सुनते हैं। पहेली ने पूछा, जब हम बोलते हैं तो क्या हमारे शरीर का कोई भाग कंपित होता है? तेरह दशमलव दो। मनुष्यों, मानवों द्वारा उत्पन्न ध्वनि। कुछ समय तक ज़ोर से बोलिए या गाना गाइए अथवा भौरे की तरह गुंजन कीजिए। चित्र के अनुसार तेरह दशमलव सात अपने हाथ को अपने Kanth पर रखिए। क्या आपको कुछ कंपनों का अनुभव होता है? मानवों में ध्वनि वाक यंत्र अथवा Kanth लैरिंक्स द्वारा उत्पन्न होती है।
अपनी उंगलियों को Kanth पर रखिए तथा एक कठोर उभार को खोजिए जो निगलते समय चलता हुआ प्रतीत होता है। शरीर का ये भाग वाक यंत्र कहलाता है। ये Shwas Nali के ऊपरी सिरे पर होता है। वाक यंत्र या Kanth के आर पार दो वाक तंतु इस प्रकार तानित होते हैं कि उनके बीच में वायु के निकलने के लिए एक संकीर्ण झिरी बनी होती है। चित्र तेरह दशमलव आठ। इस चित्र में मानवों में वाक यंत्र को दिखाया गया है। जब फेफड़े वायु को बलपूर्वक झिरी से बाहर निकालते हैं तो वाक तंतु कंपित होते हैं, जिससे ध्वनि उत्पन्न होती है। वाक तंतुओं से जुड़ी मांसपेशियाँ तंतुओं को तना हुआ या ढीला कर सकती हैं। जब वाक तंतु तने हुए और पतले होते हैं, तब वाक ध्वनि का प्रकार या उसकी गुणवत्ता उस वाक ध्वनि से भिन्न होती है, जब वाक तंतु ढीले और मोटे होते हैं। आइए देखें कि वाक तंतु किस प्रकार कार्य करते हैं। पृष्ठ 161 क्रियाकलाप तेरह दशमलव छह। समान साइज़ की रबड़ की दो पट्टियाँ लीजिए। इन दोनों को एक दूसरे के ऊपर रखकर कसकर तानिए। अब इनके बीच के अंतराल यानी दरार में हवा फूंकिए। चित्र तेरह दशमलव नौ ए। जब तानित रबड़ की पट्टियों के बीच से हवा फूंकी जाती है तो ध्वनि उत्पन्न होती है। एक कागज़ के टुकड़े जिसमें एक पतली झीरी बनी हो की सहायता से भी आप इस क्रियाकलाप को कर सकते हैं। कागज़ को अपनी उंगलियों के बीच चित्र तेरह दशमलव नौ बी की भांति पकड़िए। अब झिरी के बीच से हवा फूंकिए और ध्वनि सुनिए। हमारे वाक तंतु भी ठीक इसी प्रकार ध्वनि उत्पन्न करते हैं। चित्र तेरह दशमलव नौ ए तथा बी। इन दोनों चित्रों के माध्यम से वाक तंतुओं की कार्यविधि बताई गई है। पुरुषों के वाक तंतुओं की लंबाई 20 mm होती है। महिलाओं में इसकी लंबाई 15 mm होती है। बच्चों के वाक तंतु बहुत छोटे होते हैं। यही कारण है कि पुरुषों, महिलाओं तथा बच्चों की वाक ध्वनियाँ भिन्न-भिन्न होती हैं।
तेरह दशमलव तीन, ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। जब आप कुछ दूरी पर खड़ी अपनी सहेली को पुकारती हैं तो आपकी सहेली आपकी आवाज़ को सुन पाती है। उसके पास तक आपकी ध्वनि कैसे पहुँचती है? क्रियाकलाप तेरह दशमलव सात। धातु अथवा कांच का एक गिलास लीजिए। सुनिश्चित कीजिए कि ये सूखा हो। इसमें एक सेल फ़ोन रखिए। याद रखिए कि सेल फ़ोन पानी में न रखा जाए। अपने किसी मित्र से इस सेल फ़ोन पर किसी दूसरे सेल फ़ोन से टेलीफोन करने के लिए कहिए। घंटी की ध्वनि ध्यानपूर्वक सुनिए। अब गिलास के किनारों को अपने हाथों से सटाकर पकड़िए। अब अपने मुँह को हाथों के बीच की खाली जगह पर सटाकर रखिए। चित्र तेरह दशमलव एक शून्य। इस चित्र में यह बताया गया है कि ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। पृष्ठ एक सौ बासठ। अपने मित्र को फिर से टेलीफोन करने के लिए संकेत दीजिए। गिलास में से वायु को मुँह द्वारा खींचते हुए घंटी की आवाज़ को सुनिए। क्या गिलास में से वायु बाहर खींचने पर घंटी की ध्वनि धीमी हो जाती है? गिलास को अपने मुँह से हटाइए। क्या ध्वनि फिर से प्रबल हो जाती है? क्या आप सोच सकते हैं कि ऐसा क्यों हुआ? क्या यह संभव है कि गिलास में वायु की मात्रा कम होने और घंटी की Prabalta कम होने में कोई संबंध है? वास्तव में यदि आप गिलास में से सारी वायु बाहर खींच पाते तो ध्वनि पूरी तरह सुनाई देना बंद हो जाती। इसका कारण यह है कि ध्वनि को संचरण, यानी एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए कोई माध्यम चाहिए। जब किसी बर्तन में से वायु पूरी तरह निकाल दी जाती है तो कहा जाता है कि बर्तन में निर्वात है। ध्वनि निर्वात में संचरित नहीं हो सकती। क्या ध्वनि द्रवों में संचरित होती है? आइए ज्ञात करें। क्रियाकलाप तेरह दशमलव आठ। एक बाल्टी अथवा स्नान टब लीजिए। इसे स्वच्छ जल से भरिए। एक हाथ में एक छोटी घंटी लीजिए। ध्वनि उत्पन्न करने के लिए इस घंटी को जल में हिलाइए। ध्यान रखिए कि घंटी बाल्टी या टब की दीवारों को न छुए। अपने कान को जल की सतह पर सावधानी पूर्वक रखिए। चित्र तेरह दशमलव एक एक।
इस चित्र के माध्यम से ध्वनि को जल में संचरित होते हुए दिखाया गया है। सतर्क रहें कि जल आपके कान में प्रवेश न करे। क्या आप घंटी की ध्वनि सुन पाते हैं? क्या इससे पता चलता है कि ध्वनि का संचरण द्रवों में हो सकता है? पहेली ने कहा, आहा तो व्हेल तथा डॉल्फिन जल के अंदर इसी प्रकार संदेशों का आदान प्रदान कर पाते होंगे। आइए ज्ञात करें कि क्या ध्वनि ठोसों में भी गमन कर सकती है। क्रियाकलाप तेरह दशमलव नौ। धातु का एक मीटर स्केल या धातु की एक लंबी छड़ लीजिए। इसके एक सिरे को अपने कान से सटाकर रखिए। अपने मित्र से स्केल के दूसरे सिरे को धीरे से खरोंचने या खटखटाने को कहिए। चित्र तेरह दशमलव एक दो। इस चित्र में ध्वनि मीटर स्केल में गमन करती हुई दिखाई गई है। क्या आप खरोंचने की ध्वनि सुन पाते हैं? अपने आसपास खड़े हुए मित्रों से पूछिए कि क्या वे भी इस ध्वनि को सुन पाए। पृष्ठ एक सौ तिरसठ। आप अपने कान को लकड़ी या धातु की किसी लंबी मेज के एक सिरे पर रखकर तथा अपने मित्र को दूसरे सिरे को खरोंचने के लिए कहकर भी उपरोक्त क्रियाकलाप कर सकते हैं। चित्र तेरह दशमलव एक तीन। इस चित्र के माध्यम से यह दर्शाया गया है कि ध्वनि ठोस पदार्थों में संचरण कर सकती है। हमने देखा कि ध्वनि लकड़ी या धातु में चल सकती है। वास्तव में ध्वनि किसी भी ठोस में संचरण कर सकती है। आप एक मनोरंजक क्रियाकलाप द्वारा यह दर्शा सकते हैं कि ध्वनि डोरियों में भी चल सकती है। अपने बनाए हुए खिलौना टेलीफोन को याद कीजिए। चित्र तेरह दशमलव एक चार। क्या आप कह सकते हैं कि ध्वनि डोरियों में भी गमन कर सकती है? चित्र तेरह दशमलव एक चार। इस चित्र में खिलौना टेलीफोन दिखाया गया है। अब तक हमने सीखा कि कंपायमान वस्तुएँ ध्वनि उत्पन्न कर सकती हैं तथा ये किसी माध्यम में सभी दिशाओं में संचरित हो सकती हैं। ये माध्यम गैस, द्रव या ठोस कोई भी हो सकता है। इस ध्वनि को हम सुनते कैसे हैं?
तेरह दशमलव चार। हम ध्वनि को अपने कानों द्वारा सुनते हैं। कान के बाहरी भाग की आकृति कीप फनल जैसी होती है। जब ध्वनि इसमें प्रवेश करती है तो ये एक नलिका से गुजरती है, जिसके सिरे पर एक पतली तानित झिल्ली होती है। इसे कर्णपटह यानी ईयर ड्रम कहते हैं। ये एक महत्वपूर्ण कार्य करता है। ये जानने के लिए कि कर्णपटह क्या कार्य करता है, आइए टिन के डिब्बे का एक कर्णपटह बनाएँ। क्रियाकलाप तेरह दशमलव एक शून्य। एक प्लास्टिक अथवा टिन का डिब्बा लीजिए। इसके दोनों सिरे काटिए। डिब्बे के एक सिरे पर एक रबड़ के गुब्बारे को तानिए और इसे एक रबड़ के छल्ले से कस दीजिए। तानित रबड़ के ऊपर सूखे अन्न या थर्मोकोल के चार या पाँच दाने रखिए। अब अपने मित्र से डिब्बे के खुले सिरे पर हुर्रे हुर्रे बोलने के लिए कहिए। चित्र तेरह दशमलव एक चार। देखिए कि अन्न के दानों का क्या होता है। अन्न के दाने ऊपर और नीचे क्यों उछलते हैं? चित्र तेरह दशमलव एक पाँच। इस चित्र के माध्यम से कर्णपटह के कार्य को समझाया गया है। पृष्ठ एक सौ चौसठ। कर्णपटह एक तानित रबड़ की शीट के समान होता है। ध्वनि के Kampan कर्णपटह को कंपित करते हैं। चित्र तेरह दशमलव एक छह। कर्णपटह कंपनों को आंतरकर्ण अर्थात इनर ईयर तक भेज देता है। वहाँ से संकेतों को मस्तिष्क तक भेज दिया जाता है। इस प्रकार हम ध्वनि को सुन सकते हैं। चित्र तेरह दशमलव एक छह। इस चित्र में मानव कान अर्थात मानव Karn को दर्शाया गया है। इस चित्र में कर्णपटह व आंतरकर्ण दोनों को दिखाया गया है। पहेली ने कहा, हमें कभी भी अपने कानों में कोई तीखी, नुकीली या कठोर वस्तु नहीं डालनी चाहिए। यह कर्णपटह को क्षति पहुँचा सकती है, जिससे सुनने की शक्ति कम हो सकती है। तेरह दशमलव पाँच। Kampan का Aayam, Aavartkaal तथा Aavritti.
हम जानते हैं कि किसी वस्तु का बार-बार इधर-उधर गति करना Kampan कहलाता है। इस गति को Dolan गति भी कहते हैं। आप पिछली कक्षाओं में Dolan गति तथा इसके Aavartkaal के बारे में पढ़ चुके हैं। प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को Dolan की आवृत्ति कहते हैं। आवृत्ति को Hertz में मापा जाता है। इसका संकेत एच जेड है। एच जेड आवृत्ति एक Dolan प्रति सेकंड के बराबर होती है। यदि कोई वस्तु एक सेकंड में 20 Dolan पूरे करती है तो इसकी आवृत्ति क्या होगी? ध्वनि उत्पन्न करने वाली वस्तु को देखे बगैर भी आप अनेक सुपरिचित ध्वनियों को पहचान सकते हैं। ये कैसे संभव हो पाता है? इसके लिए ये आवश्यक है कि ये ध्वनियाँ भिन्न प्रकार की हों। क्या आपने कभी सोचा कि कौन से कारक इन्हें भिन्न बनाते हैं? Aayam तथा आवृत्ति किसी ध्वनि के दो महत्वपूर्ण गुण हैं। क्या हम ध्वनियों में उनके आयामों तथा आवृत्तियों के आधार पर अंतर कर सकते हैं? Prabalta तथा Taaratv. इस पृष्ठ पर नीचे चित्र तेरह दशमलव एक सात दिखाया गया है। इस चित्र में थर्मोकोल की गेंद कंपायमान गिलास को स्पर्श करते हुए दिखाई गई है। क्रियाकलाप तेरह दशमलव एक एक। एक धातु का गिलास और एक चाय का चम्मच लीजिए। चम्मच को धीमे से गिलास के किनारे से टकराइए। उत्पन्न हुई ध्वनि को सुनिए। अब गिलास पर चम्मच से ज़ोर से आघात कीजिए तथा फिर से उत्पन्न ध्वनि को सुनिए। पृष्ठ 165। क्या गिलास पर ज़ोर से आघात करने पर ध्वनि अधिक प्रबल हो जाती है? अब गिलास के किनारे को छूते हुए थर्मोकोल की एक छोटी सी गेंद लटकाइए। चित्र तेरह दशमलव एक सात। गिलास को कंपित कराइए। देखिए कि गेंद कितनी दूर विस्थापित होती है। गेंद का विस्थापन गिलास के Kampan के Aayam की माप है। ध्वनि की Prabalta इसके Aayam पर निर्भर करती है। जब किसी कंपित वस्तु का Aayam अधिक होता है तो इसके द्वारा उत्पन्न ध्वनि प्रबल होती है। जब Aayam कम होता है तो उत्पन्न ध्वनि मंद होती है। अब गिलास को पहले धीमे तथा बाद में अधिक बल से आघात कीजिए। अब दोनों स्थितियों में गिलास के कंपनों के आयामों की तुलना कीजिए। किस स्थिति में Aayam अधिक है?
इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में ध्वनि की Prabalta के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। ध्वनि की Prabalta ध्वनि उत्पन्न करने वाले कंपनों के Aayam के वर्ग के समानुपातिक है। उदाहरण के लिए यदि Aayam दुगुना हो जाए तो Prabalta चार के गुणक में बढ़ जाती है। Prabalta को डेसिबल यानी डीबी मात्रक में व्यक्त करते हैं। निम्न सारणी विभिन्न स्रोतों से आने वाली ध्वनि की Prabalta का कुछ बोध कराती है। सामान्य श्वास 10 डीबी, मंद फुसफुसाहट 30 डीबी, सामान्य बातचीत या वार्तालाप 60 डीबी, व्यस्त यातायात 70 डीबी, औसत फैक्ट्री 80 डीबी। 80 डीबी से अधिक प्रबल शोर शरीर के लिए कष्टदायक होता है। ध्वनि की Prabalta इसके Aayam पर निर्भर करती है। जब किसी कंपित वस्तु का Aayam अधिक होता है तो इसके द्वारा उत्पन्न ध्वनि प्रबल होती है। जब Aayam छोटा होता है तो उत्पन्न ध्वनि मंद होती है। किसी बच्चे की ध्वनि की तुलना एक वयस्क से कीजिए। क्या इनमें कुछ अंतर है? चाहे दोनों ध्वनियाँ समान रूप से प्रबल हों, फिर भी उनमें कुछ भिन्नता है। आइए देखें ये किस प्रकार भिन्न हैं। बूझो ने कहा, मैं चकित हूँ कि मेरी आवाज़ मेरे अध्यापक से भिन्न क्यों है? Aavritti ध्वनि की तीक्ष्णता या Taaratv को निर्धारित करती है। यदि Kampan की आवृत्ति अधिक है तो हम कहते हैं कि ध्वनि तीखी है। यदि Kampan की आवृत्ति कम है तो हम कहते हैं कि ध्वनि का Taaratv कम है। इस पृष्ठ पर चित्र तेरह दशमलव एक आठ दर्शाया गया है। इसके माध्यम से यह बताने की कोशिश की गई है कि आवृत्ति ध्वनि का Taaratv निर्धारित करती है। पृष्ठ एक सौ छियासठ। उदाहरण के लिए ढोल मंद आवृत्ति से कंपित होता है, इसलिए ये कम Taaratv की ध्वनि उत्पन्न करता है। दूसरी ओर सीटी की आवृत्ति अधिक होती है और इसलिए अधिक Taaratv की ध्वनि उत्पन्न करती है। चित्र तेरह दशमलव एक आठ। पक्षी उच्च Taaratv की ध्वनि उत्पन्न करता है, जबकि शेर की दहाड़ का Taaratv मंद होता है। तथापि शेर की दहाड़ अत्यधिक प्रबल है, जबकि पक्षी की ध्वनि दुर्बल होती है।
आप प्रतिदिन बच्चों तथा वयस्कों की आवाजें सुनते हैं। क्या आप उनकी आवाजों में कोई अंतर पाते हैं? क्या आप कह सकते हैं कि बच्चे की आवाज की आवृत्ति वयस्क की आवाज की आवृत्ति से अधिक है? सामान्यतः एक महिला की आवाज किसी पुरुष की अपेक्षा अधिक आवृत्ति की तथा अधिक तीखी होती है। तेरह दशमलव छह श्रव्य तथा अश्रव्य ध्वनियाँ। हम जानते हैं कि ध्वनि उत्पन्न करने के लिए हमें एक कंपायमान वस्तु की आवश्यकता होती है। क्या हम सभी कंपायमान वस्तुओं की ध्वनियाँ सुन सकते हैं? तथ्य यह है कि लगभग 20 Kampan प्रति सेकंड 20 Hertz से कम आवृत्ति की ध्वनियाँ मानव कान सुन नहीं सकता। ये कह सकते हैं कि 20 Hertz से कम आवृत्ति की ध्वनियाँ मानव कान द्वारा संसूचित नहीं की जा सकती। ऐसी ध्वनियों को अश्रव्य कहते हैं। उधर लगभग 20,000 Kampan प्रति सेकंड यानी 20 के Hertz से अधिक आवृत्ति की ध्वनियाँ भी मानव कान द्वारा संसूचित नहीं होती। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे महत्वपूर्ण जानकारी बक्से में दी गई है। कुछ जंतु बीस हजार Hertz से अधिक की आवृत्ति की ध्वनियों को भी सुन सकते हैं। कुत्तों में ये क्षमता है। पुलिसकर्मी उच्च आवृत्ति की ध्वनि उत्पन्न करने वाली सीटियों का उपयोग करते हैं जिसे कुत्ते सुन सकते हैं, लेकिन मानव नहीं सुन पाते। जाने माने पराश्रव्य ध्वनि अल्ट्रासाउंड उपकरण जो चिकित्सा के क्षेत्र में अनेक समस्याओं के अनुसंधान एवं निदान के लिए प्रयोग होते हैं, बीस हजार Hertz से अधिक की आवृत्ति पर कार्य करते हैं। अतः मानव कानों के लिए श्रव्य की आवृत्ति की परास यानी रेंज लगभग 20 Hertz से बीस हजार Hertz तक है। इसका अर्थ यह है कि हम केवल 20 Hertz से बीस हजार के Hertz के बीच की आवृत्ति वाली ध्वनियाँ ही सुन सकते हैं। तेरह दशमलव सात शोर तथा संगीत। हम अपने चारों ओर विभिन्न प्रकार की ध्वनियाँ सुनते हैं। क्या ध्वनि सदैव सुखद होती है? क्या ध्वनि कभी-कभी आपको कष्ट पहुंचाती है? कुछ ध्वनियाँ आपको सुखद लगती हैं जबकि कुछ अच्छी नहीं लगती। मान लीजिए आपके अड़ोस-पड़ोस में निर्माण कार्य चल रहा है। क्या निर्माण स्थल से आने वाली ध्वनियाँ सुखद प्रतीत होती हैं? क्या आपको बसों तथा ट्रकों के हॉर्न की ध्वनियाँ अच्छी लगती हैं? इस प्रकार की अप्रिय ध्वनियों को शोर कहते हैं।
कक्षा में यदि सभी विद्यार्थी एक साथ बोलें तो उत्पन्न होने वाली ध्वनि को क्या कहेंगे? दूसरी ओर आप वाद्य यंत्रों की ध्वनियों का आनंद लेते हैं। सुस्वर ध्वनि वो है जो कानों को सुखद लगती है। हारमोनियम द्वारा उत्पन्न ध्वनि सुस्वर ध्वनि कहलाती है। सितार के तार द्वारा उत्पन्न ध्वनि भी सुस्वर ध्वनि कहलाती है, लेकिन यदि संगीत अत्यंत प्रबल हो जाए, तब भी क्या यह संगीत रहेगा? तेरह दशमलव आठ, ध्वनि प्रदूषण। आप वायु प्रदूषण के बारे में पहले से ही जानते हैं। वायु में अवांछित गैसों तथा कणों की उपस्थिति वायु प्रदूषण कहलाती है। इसी प्रकार वातावरण में अत्यधिक या अवांछित ध्वनियों को ध्वनि प्रदूषण कहते हैं। क्या आप ध्वनि प्रदूषण के कुछ स्रोतों की सूची बना सकते हैं? ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख कारण हैं वाहनों की ध्वनियाँ, विस्फोट जिसमें पटाखों का फटना भी सम्मिलित है, मशीनें, लाउडस्पीकर आदि। घर में कौन से स्रोत ध्वनि उत्पन्न कर सकते हैं? ऊँची आवाज़ में चलाए गए टेलीविज़न तथा ट्रांजिस्टर रेडियो, रसोई घर के कुछ उपकरण यानी अप्लायंसेस, कूलर, वातानुकूलन सभी ध्वनि प्रदूषण के लिए उत्तरदायी हैं। पृष्ठ एक सौ सड़सठ। ध्वनि प्रदूषण की क्या हानियाँ हैं? क्या आप जानते हैं कि परिवेश में अत्यधिक शोर की उपस्थिति अनेक स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का कारण बन सकती है? अनिद्रा, अति तनाव, उच्च रक्तचाप, चिंता तथा अन्य बहुत से स्वास्थ्य संबंधी विकार ध्वनि प्रदूषण से उत्पन्न हो सकते हैं। लगातार प्रबल ध्वनि के प्रभाव में रहने वाले व्यक्ति की सुनने की क्षमता अस्थाई अथवा स्थायी रूप से कम हो जाती है। ध्वनि प्रदूषण को सीमित रखने के उपाय। ध्वनि को नियंत्रित करने के लिए हमें ध्वनि के स्रोतों पर नियंत्रण करना चाहिए। यह कैसे किया जा सकता है? इसके लिए वायुयानों के इंजनों, यातायात के वाहनों, औद्योगिक मशीनों तथा घरेलू उपकरणों में रवशामक युक्तियाँ यानी साइलेंसर लगानी चाहिए। आवासीय क्षेत्रों में ध्वनि प्रदूषण को कैसे नियंत्रित किया जा सकता है? ध्वनि उत्पन्न करने वाले क्रियाकलापों को आवासीय क्षेत्रों से दूर संचालित करना चाहिए।
ध्वनि उत्पन्न करने वाले उद्योगों को आवासीय क्षेत्रों से दूर स्थापित करना चाहिए। स्वचालित वाहनों के हॉर्न का उपयोग कम से कम करना चाहिए। टेलीविज़न तथा संगीत निकायों की ध्वनि Prabalta कम रखनी चाहिए। ध्वनि प्रदूषण के हानिकारक प्रभावों को कम करने के लिए सड़कों तथा भवनों के आसपास पेड़ लगाने चाहिए, जिससे कि ध्वनि आवासों तक न पहुँच पाए। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे श्रवण क्षति के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। पूर्णतया श्रवण क्षति, जो कि विरले ही होती है, प्रायः जन्म से होती है। आंशिक अशक्तता यानी डिसेबिलिटी सामान्यतः किसी बीमारी, चोट या उम्र के कारण होती है। कठिन श्रवण शक्ति वाले बच्चों को विशेष देखभाल की आवश्यकता होती है। ऐसे बच्चे इंगित भाषा यानी संकेत भाषा को सीखकर प्रभावशाली ढंग से संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि वाक शक्ति श्रवण के परिणाम स्वरूप विकसित होती है, इसलिए श्रवण अशक्तता से ग्रस्त बच्चे की वाक शक्ति भी दोषपूर्ण हो सकती है। औद्योगिकीय अथवा प्रौद्योगिकीय युक्तियों ने श्रवण क्षतिग्रस्त व्यक्तियों के जीवन की गुणता में सुधार को संभव बना दिया है। श्रवण क्षतिग्रस्तों के रहन-सहन के वातावरण में सुधार लाने के लिए समाज बहुत कुछ कर सकता है। प्रमुख शब्द, Aayam, कर्णपटह, Aavritti, Hertz, Kanth, Prabalta, Shor, Dolan, Taaratv, Aavartkaal, Kampan, Vaakyantr, Shwas Nali. आपने क्या सीखा? ध्वनि Kampan करती हुई वस्तु द्वारा उत्पन्न होती है। मानव वाक तंतुओं के Kampan द्वारा ध्वनि उत्पन्न करते हैं। ध्वनि किसी माध्यम, गैस, द्रव या ठोस में संचरित होती है। ये निर्वात में संचरित नहीं हो सकती। कर्णपटह ध्वनि के कंपनों को अनुभव करते हैं। ये इन संकेतों को मस्तिष्क तक भेज देते हैं। इस प्रक्रिया को श्रवण कहते हैं। प्रति सेकंड होने वाले दोलनों या कंपनों की संख्या Dolan की Aavritti कहलाती है। Aavritti को Hertz एच जेड में व्यक्त करते हैं। Kampan का Aayam जितना अधिक होता है, ध्वनि उतनी ही प्रबल होती है। Kampan की Aavritti अधिक होने पर Taaratv अधिक होता है और ध्वनि अधिक तीक्ष्ण होती है।
अप्रिय ध्वनियाँ शोर कहलाती हैं। अत्यधिक या अवांछित ध्वनियाँ ध्वनि प्रदूषण उत्पन्न करती हैं। ध्वनि प्रदूषण मानवों के लिए स्वास्थ्य समस्याएँ उत्पन्न कर सकता है। ध्वनि प्रदूषण को न्यूनतम करने के प्रयास करने चाहिए। सड़क के किनारे तथा अन्य स्थानों पर पेड़ लगाने से ध्वनि प्रदूषण को कम किया जा सकता है। अभ्यास एक, सही उत्तर चुनिए। ध्वनि संचरित हो सकती है क, केवल वायु या गैसों में, ख, केवल ठोसों में, ग, केवल द्रवों में, घ, ठोसों, द्रवों तथा गैसों में। पृष्ठ एक सौ उनहत्तर। दो, निम्न में से किस वाक ध्वनि की आवृत्ति न्यूनतम होने की संभावना है? क, छोटी लड़की की, ख, छोटे लड़के की, ग, पुरुष की, घ, महिला की। तीन, इन कथनों में सही कथन के सामने टी तथा गलत कथन के सामने एफ पर निशान लगाइए। क, ध्वनि निर्वात में संचरित नहीं हो सकती। ख, किसी कंपित वस्तु के प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को इसका Aavartkaal कहते हैं। ग, यदि Kampan का Aayam अधिक है तो ध्वनि मंद होती है। घ, मानव कानों के लिए श्रव्यता का परास 20 Hertz से 20,000 Hertz है। ड, Kampan की आवृत्ति जितनी कम होगी Taaratv उतना ही अधिक होगा। च, अवांछित या अप्रिय ध्वनि को संगीत कहते हैं। छ, ध्वनि प्रदूषण आंशिक श्रवण अशक्तता उत्पन्न कर सकता है। चार, उचित शब्दों द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क, किसी वस्तु द्वारा एक Dolan को पूरा करने में लिए गए समय को रिक्त स्थान कहते हैं। ख, Prabalta Kampan के रिक्त स्थान से निर्धारित की जाती है। ग, आवृत्ति का मात्रक रिक्त स्थान है। घ, अवांछित ध्वनि को रिक्त स्थान कहते हैं। ड, ध्वनि की तीक्ष्णता कंपनों की रिक्त स्थान से निर्धारित होती है। पाँच, एक दोलक चार सेकंड में चालीस बार Dolan करता है। इसका Aavartkaal तथा Aavritti ज्ञात कीजिए। छह, एक मच्छर अपने पंखों को 500 Kampan प्रति सेकंड की औसत दर से कंपित करके ध्वनि उत्पन्न करता है। Kampan का Aavartkaal कितना है? सात। इन वाद्य यंत्रों में उस भाग को पहचानिए जो ध्वनि उत्पन्न करने के लिए कंपित होता है। क, ढोलक, ख, सितार, ग, बांसुरी। आठ। शोर तथा संगीत में क्या अंतर है? क्या कभी संगीत शोर बन सकता है? नौ। अपने वातावरण में ध्वनि प्रदूषण के स्रोतों की सूची बनाइए। दस। वर्णन कीजिए कि ध्वनि प्रदूषण मानव के लिए किस प्रकार से हानिकारक है। ग्यारह। आपके माता-पिता एक मकान खरीदना चाहते हैं। उन्हें एक मकान सड़क के किनारे पर तथा दूसरा सड़क से तीन गली छोड़कर देने का प्रस्ताव किया गया है। आप अपने माता-पिता को कौन सा मकान खरीदने का सुझाव देंगे? अपने उत्तर की व्याख्या कीजिए। बारह। मानव Vaakyantr का चित्र बनाइए तथा इसके कार्य की अपने शब्दों में व्याख्या कीजिए। तेरह। आकाश में तड़ित तथा मेघ गर्जन की घटना एक समय पर तथा हमसे समान दूरी पर घटित होती है। हमें तड़ित पहले दिखाई देती है तथा मेघ गर्जन बाद में सुनाई देता है। क्या आप इसकी व्याख्या कर सकते हैं? विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप एवं परियोजनाएँ। एक, अपने विद्यालय के संगीत कक्ष को देखिए। आप अपने क्षेत्र के संगीतज्ञों से भी मुलाकात कर सकते हैं। वाद्य यंत्रों की एक सूची बनाइए। इन यंत्रों के उन भागों के नाम लिखिए जो ध्वनि उत्पन्न करते समय कंपित होते हैं। दो, यदि आप कोई वाद्य यंत्र बजाते हैं तो उसे कक्षा में लाइए और दिखलाइए कि आप इसे कैसे बजाते हैं। तीन, प्रसिद्ध भारतीय संगीतज्ञों तथा उनके द्वारा बजाए जाने वाले वाद्य यंत्रों की सूची बनाइए। चार, एक लंबा धागा लीजिए तथा उसके एक सिरे पर एक लूप बनाइए।
अपने हाथों को अपने कानों पर रखिए और अपने किसी मित्र से इस धागे के लूप को आपके सिर तथा हाथों के चारों ओर रखने के लिए कहिए। उससे कहिए कि धागे के दूसरे सिरे को कसकर हाथ में पकड़े। अब उससे अपनी अंगुली तथा अंगूठे को धागे के अनुदिश कसकर चलाने के लिए कहिए। चित्र तेरह दशमलव एक नौ। क्या आप गर्जन जैसी गड़गड़ाहट की ध्वनि सुन पाते हैं? अब इस क्रियाकलाप को तब दोहराइए जब कोई अन्य मित्र आप दोनों के पास खड़ा हो। क्या उसे कोई ध्वनि सुनाई देती है? चित्र तेरह दशमलव एक नौ। पाँच। दो खिलौना टेलीफोन बनाइए। उन्हें चित्र तेरह दशमलव दो शून्य की भांति प्रयोग कीजिए। सुनिश्चित कीजिए कि दोनों धागे कसे हुए हों तथा एक दूसरे को छूते रहें। आप में से किसी एक को बोलने दीजिए। क्या अन्य तीनों व्यक्ति उसे सुन पाते हैं? देखिए कि कितने अन्य मित्रों को आप इस क्रियाकलाप में एक साथ जोड़ सकते हैं। अपने प्रेक्षणों की व्याख्या कीजिए। चित्र तेरह दशमलव दो शून्य। पृष्ठ एक सौ इकहत्तर। छह। अपने अड़ोस पड़ोस में शोर प्रदूषण के स्रोतों को पहचानिए। अपने माता-पिता, मित्रों तथा पड़ोसियों से विचार विमर्श कीजिए। सुझाइए कि शोर प्रदूषण को कैसे नियंत्रित करें। एक संक्षिप्त रिपोर्ट बनाइए तथा इसे कक्षा में प्रस्तुत कीजिए। आप इन वेबसाइट पर संबंधित विषयों पर और अधिक अध्ययन कर सकते हैं। www.physicsclassroom.com/class/sound/soundtoc.html health.howstuffworks.com/hearing.htm क्या आप जानते हैं, भारत में हैदराबाद के निकट गोलकुंडा नामक एक भव्य किला है। ये बहुत से इंजीनियरी यानी अभियांत्रिकी तथा वास्तु अर्थात आर्किटेक्चरल अजूबों के लिए प्रसिद्ध है। जल प्रदाय व्यवस्था उनमें से एक अजूबा है, परंतु कदाचित सबसे अधिक आश्चर्यजनक अजूबा किले के निकास द्वार के पास स्थित एक गुंबद है। इस गुंबद के नीचे एक निश्चित बिंदु पर हाथों की तालियों से उत्पन्न ध्वनि अनुरणित यानी गूंजती होती है, जिसे लगभग एक किलोमीटर दूर किले के शीर्ष बिंदु पर स्थित किसी स्थान पर सुना जा सकता है।
इसकी रचना एक चेतावनी प्रणाली के रूप में की गई थी। यदि कोई सुरक्षाकर्मी किले के बाहर कोई रहस्यमय हलचल देखता था तो गुंबद के अंदर एक निश्चित बिंदु पर तालियाँ बजाता था तथा किले के भीतर की फौज संभावित खतरे से सतर्क हो जाती थी। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे गोलकुंडा किले का चित्र दिखाया गया है। इसी के साथ 18 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय 13 यहाँ समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोछड़।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्यपुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग कुसुम लता, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.